आप मेरे दाएं और बाएं कुछ एंकर की तस्वीर देख रहे होंगे। आमतौर पर देश में इन एंकरों को लोग Godi media anchor के तौर पर जानते हैं। इंडिया गठबंधन के द्वारा देश में 14 एंकर्स को बॉयकॉट किया गया, जिसमें साफ तौर पर कहा गया कि इन एंकर्स के कार्यक्रम में कोई सम्मिलित नहीं होगा इंडिया गठबंधन की ओर से। वैसे ही इन एंकर्स को याद आना लगा राष्ट्रभक्ति, राष्ट्र प्रेम, और ये कहने लगे ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर कि हम तो सवाल पूछेंगे चाहे किसी को बुरा लगे या न लगे। ये अच्छी बात है, सवाल पूछना ही चाहिए पत्रकार को, लेकिन सवाल वहां खड़ा हो जाता है जहां पर राष्ट्र की बात आती है, हमारे सेना के वीर जवानों की बात आती है और बात आती है हमारे देश के अग्निवीरों की। ये एंकर अग्निवीरों के मामले में आखिर वर्तमान समय में कहां गायब हो गए हैं? आप सभी समझ रहे होंगे कि हम किस अग्निवीर का जिक्र कर रहे हैं, किन अग्निवीरों की बात कर रहे हैं। जब आप पूरा मामला जानेंगे तो आप भी ये कहने को मजबूर हो जाएंगे कि अग्निवीरों पर Godi media ख़ामोश और Amritpal के मामले में दहाड़ और दंगल हो गए फुस। नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. आप सभी बखूबी जानते हैं कि देश में पंजाब के mansa जिले के कोटली कला गांव का 19 वर्ष का एक अग्निवीर जिसका नाम Amritpal है, शहीद हो गया, लेकिन उसे शहीदी का दर्जा नहीं मिला। क्या Godi media के इन एंकर्स ने सवाल किया सरकार से, पूछा कि इसे शहीदी का दर्जा क्यों नहीं दिया गया? अग्निवीर योजना, agnipath योजना, अग्निवीर जब यह योजना लॉन्च की गई थी तब इनमें से तमाम एंकर्स ने इन योजनाओं के फायदे बताए थे, बाकायदा प्राइम टाइम में शो भी किया था। उनमें Black and white वाले Sudhir chaudhary भी थे। लेकिन जरा सोचिए कि जब उसी अग्निवीर की वापस से बात आई तो इस Sudhir chaudhary जो वर्तमान समय में आज तक पर Black and white शो कर रहे हैं, आखिर कहां गायब हो गए? हमने जानने के लिए Sudhir chaudhary का ट्विटर खंगाला तो उस पर हमें Amritpal को लेकर के किसी भी तरह का ट्वीट नजर नहीं आया। यह Sudhir chaudhary का राष्ट्र प्रेम है, राष्ट्रभक्ति है सेना के प्रति और साथ ही साथ अग्निवीरों के प्रति, और उसके भी प्रति जब 14 एंकरों में इनको बॉयकॉट किया गया था तब ये बड़े गर्व से और छाती चौड़ी करके कह रहे थे कि हम तो जनता के हित में सवाल पूछेंगे। क्या Sudhir chaudhary बता सकते हैं कि अग्निवीर पर Amritpal के मामले में एक क्यों खामोश है? इनके होठों में क्यों चिपक गया कुछ चिपक गया क्या इनके होठों के अंदर जो इनके आवाज से मुंह, मुंह से आवाज नहीं निकली? ये सबसे बड़ा सवाल है। जब इनके ट्विटर पर हम गए तो हमें बस इजराइल हमास युद्ध को लेकर के और भारत पाकिस्तान के मैच को लेकर के ही ट्वीट नजर आए। इसके अलावा अग्निवीरों को लेकर के इन्होंने कोई ट्वीट नहीं किया। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Sudhir chaudhary कितने बड़े राष्ट्रभक्त, राष्ट्रप्रेमी हैं और जनता के हितों का सवाल पूछते हैं, सेना के हितों का सवाल पूछते हैं, अग्निवीरों के हितों का सवाल पूछते हैं। आप इनका समझ गए होंगे ऊपर से नीचे तक का लेवल क्या है। इसके बाद बात कर लेते हैं news की पाठशाला करने वाले सुशांत की।
ये एक कार्यक्रम चलाते हैं पाठशाला, टीवी की स्क्रीन लगी होती है और उस पर जब बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि सत्ता की चाटुकारिता कर रहे हो, चरण चुम्बन कर रहे हो। चलिए कर रहे हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन देश हित में अग्निवीरों की बात की करना कहां तक जो है गलत है। हमने सोचा कि इनके ट्विटर को हम देखें, शायद अग्निवीरों को लेकर के कुछ बात इन्होंने अपनी पाठशाला में की हो, तो हम वहां भी निराश हुए। सुशांत ने अपनी पाठशाला में अग्निवीरों का जिक्र नहीं किया, जबकि ये कितने बड़े राष्ट्र प्रेम बनते हैं, राष्ट्रभक्ति दिखाते हैं अपने आप में, लेकिन अग्निवीरों को लेकर के, Amritpal को लेकर के सुशांत जी ने भी news की पाठशाला में कोई जिक्र नहीं किया। हमने सोचा chitra tripathi ने कुछ बात की होगी, तो इनको भी इजरायल और हमास का युद्ध नजर आ रहा है, क्योंकि वो बहुत जरूरी है, उससे भारत पर बहुत प्रभाव पड़ेगा। मणिपुर जले या अग्निवीरों को किसी तरह की समस्या हो, वो इनके लिए जरूरी नहीं है। इनके लिए हजारों किलोमीटर दूर इजरायल हमास का जो युद्ध है वो बहुत जरूरी है। देश के अंदर क्या चल रहा है उनसे इनको कोई मतलब नहीं है। ये इनके ट्वीट बखूबी दिखा देते हैं। इसके बाद हमें लगा कि rubika liyaquat, ये तो बहुत बड़ी तेज तर्रार एंकर है, ट्विटर पर आती हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे झांसी की रानी आ गई हो। ये कार्यक्रम चलाती हैं दहाड़ के नाम से, दहाड़ती हैं उसमें। हमें लगा कि सरकार से दहाड़ी होंगी इसको लेकर के कि अग्निवीरों को शहीदी का दर्जा नहीं मिला, क्या इस सभी के साथ ऐसा होगा? इन्होंने सरकार से क्लैरिफिकेशन नहीं मांगा। क्या बताइए अग्निवीरों को आप शहीदों का दर्जा देंगे या नहीं देंगे, या केवल Amritpal को ही नहीं दिया है? तो इस पर कोई भी क्लैरिफिकेशन इन्होंने नहीं लिया। ये कोरी दहाड़ती हैं, इसीलिए हमने कहा कि इनकी दहाड़ फुस हो गई, फुस गायब हो गई। दंगल चलाती हैं chitra tripathi, वो भी नजर नहीं आई, किसी भी प्रकार का दंगल करते हुए अग्निवीरों के मामले पर नजर नहीं आई। इसके बाद आते हैं aman chopra, इनके नाम में ही है अमन, शांति की बात करते हैं। हमने सोचा कि अग्निवीरों को लेकर के इन्होंने कुछ जिक्र किया होगा, तो aman chopra भाई साहब ने भी किसी भी प्रकार का कोई जिक्र नहीं किया है अग्निवीर को लेकर के और पंजाब के mansa जिले के कोटली कलां के शहीद Amritpal Singh को लेकर के। इसके बाद Amish devgan, ये देश है हमारा नाम का कार्यक्रम चलाते हैं। हमें लगा इसमें तो होनी चाहिए अग्निवीरों की बात, ये देश है हमारा, सोचिए देश की बात हो रही है, उसमें भी अग्निवीरों का कोई जिक्र नहीं किया है। Amish devgan इनका नाम है, लेकिन अग्निवीर Amritpal का कोई जिक्र नहीं है। तो क्या सबसे बड़ा सवाल यह है कि मोदी सरकार की ऊपर से आदेश आ गया इनको कि भैया कोई सवाल मत करना किसी भी प्रकार का, या चैनलों की तरफ से इनको आदेश आ गया कि भैया किसी भी प्रकार का सवाल मत कर देना अग्निवीरों को लेकर के, वरना नौकरी चली जाएगी, खाने पीने के लाले पड़ जाएंगे। आखिर क्या था ये तो यही बता सकते हैं, क्योंकि इतने बड़े राष्ट्रभक्त, राष्ट्र प्रेमी पत्रकार, अगर अग्निवीर जो हमारे देश के जवान हैं उन्हें अगर शहीदी का दर्जा नहीं मिला, उस पर अगर ये एंकर खामोश हैं, चुप हैं, तो कैसे कहा जा सकता है कि राष्ट्रभक्त है, राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र प्रेमी है, राष्ट्र की इन्हें चिंता है। इससे तो यही नजर आता है कि ऊपर से जो सत्ता का या चैनलों के मालिकों का आदेश आता है वही बजाते हैं, बस अपने आप को दिखाते हैं राष्ट्र प्रेमी, राष्ट्रभक्त, और हकीकत में किसी भी प्रकार के प्रेमी नहीं है। ना ही राष्ट्र प्रेमी है, ना ही अपने जिले के प्रेमी है और ना ही अपने शहर के प्रेमी है, किसी भी प्रकार के नहीं है। क्योंकि जो सैनिकों की आवाज के लिए आवाज ना उठा सके, मुझे लगता है कि वो कम से कम पत्रकार तो नहीं हो सकता, ड्रामेबाज जरूर हो सकता है। और जब आप इनके ट्वीट देखेंगे तो आपको भी इसी तरीके का लगेगा कि ये तो ड्रामेबाज है, क्योंकि मणिपुर गए नहीं लेकिन इजराइल पहुंच गए। अग्निवीरों की बात नहीं कर रहे, अपने देश के जवानों की बात नहीं कर रहे, लेकिन इजराइल हमास में क्या हो रहा है वहां के सैनिकों की बातें होंगी, वहां के राष्ट्र के जो है राष्ट्र की बातें होंगी। आमतौर पर जो अपना जो निकम्मापन होता है उसे छुपाने के लिए भी इस प्रकार की तरकीब अपनाई जाती है, चाहे वो पत्रकार हो या देश के नेता हो। अगर आप सवाल करेंगे कि हमारे देश में ये हो रहा है तो वो आपको हजार किलोमीटर दूर के चांद सितारे दिखाएंगे, देखिए अमेरिका में ऐसा, फलाने में ऐसा, लेकिन अपने यहां क्या है उस पर कोई बातचीत नहीं होगी, जिससे कि असल मुद्दों पर बात ही ना हो। Godi media के इन एंकर्स की अग्निवीरों की चुप, अग्निवीरों पर चुप्पी को लेकर के आप क्या सोचते हैं और इनके कार्यक्रमों में जो अग्निवीर गायब है Amritpal को लेकर के जो किसी भी तरह की बात नहीं की गई है उसको लेकर के आपका क्या सोचना है? ये क्यों खामोश हैं, किसके आदेश पर खामोश हैं, या इन्हें डर लगता है सत्ता से सवाल करने में? जो भी आप सोचते हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए। Saral Talk के यूट्यूब पेज को आप सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए, साथ ही साथ आप ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी ये देख सकते हैं। और सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन के द्वारा आर्थिक रूप से जरूर सहयोग कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। नमस्कार।